जय हिंद। Digital scouting में आपका स्वागत है। Campfire स्काउट गाइड प्रशिक्षण का एक अभिन्न अंग है। पूरे दिन के क्रियाकलापों के बाद Campfire की बारी आती है, जो कि Campfire स्काउट गाइड प्रशिक्षण का एक बहुत ही रोमांचक कार्यक्रम होता है। तो इस वीडियो के माध्यम से वह जानकारी प्राप्त कर रहे हैं कि Campfire क्या होता है, स्काउट गाइड प्रशिक्षण में Campfire का क्या महत्व है, Campfire का अरेंजमेंट किस प्रकार किया जाता है, Campfire का डिजाइन क्या होता है, Campfire में आग किस प्रकार लगाई जानी चाहिए, Campfire का ओपनिंग सेरेमनी और क्लोजिंग सेरेमनी किस प्रकार होती है, Campfire में आप कौन कौन से कार्यक्रम की प्रस्तुति दे सकते हैं, इन सभी से जुड़ी संपूर्ण जानकारी हम लोग इस वीडियो में प्राप्त करने वाले हैं। मैं आकाश अकेला, राष्ट्रपति पुरस्कार scout सह एडवांस scout मास्टर, अपने YouTube channel digital scouting में आपका स्वागत करता हूं। तो हम सभी इस वीडियो के माध्यम से Campfire से जुड़ी जानकारी प्राप्त कर रहे हैं। जैसा कि आप सभी को मालूम है, शिविर के प्रतिदिन क्रियाकलापों में Campfire की भी गिनती की जाती है। पूरे दिन के क्रियाकलापों के बाद हम लोग रात्रि में Campfire कार्यक्रम को आयोजित करते हैं। Campfire का scouting गाइडिंग में क्या महत्व है, Campfire को किस प्रकार अरेंजमेंट किया जाता है, Campfire के आग को किस प्रकार जलाया जाता है, Campfire का ओपनिंग सेरेमनी कैसे होता है, क्लोजिंग सेरेमनी कैसे होता है, इन सभी से जुड़ी संपूर्ण जानकारी हम लोग इस वीडियो के माध्यम से प्राप्त करेंगे। तो आप सभी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, ताकि हमारे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलता रहे। तो चलिए वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं और जानकारी प्राप्त करते हैं Campfire से जुड़ी संपूर्ण जानकारी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं Campfire क्या है। यह एक अवसर के साथ साथ एक माहौल भी है। यह आमतौर पर कैंप में दिन के कार्यक्रम का अंतिम भाग होता है। यानी यह Campfire प्रत्येक दिन का जो कार्यक्रम होता है उसका यह अंतिम भाग होता है। यह scouting गाइडिंग की यह खास विशेषता है और scouting गाइडिंग के साथ ही इसका जन्म हुआ है। यह Campfire है, ना कि कैंप ऑन फायर। अब हम लोग जानते हैं स्काउट गाइड प्रशिक्षण में Campfire का क्या महत्व है। यानी हम लोगों का जो स्काउट गाइड ट्रेनिंग होता है उसमें Campfire क्यों जरूरी होता है, उसका क्या महत्व है, इसके बारे में जानते हैं। बेडन पावेल ने scouting फॉर बॉयज के अध्यायों को Campfire यार्न कहा है। इससे पता चलता है कि scouting गाइडिंग के दर्शन और तकनीक को Campfire में पढ़ाया जा सकता है।
दूसरा पॉइंट है, प्रेरणा और एक दूसरे को समझने का यह स्थान है। तीसरा पॉइंट है, ब्रदरहुड सिस्टरहुड का एक समूह जो ट्रूप कंपनी ग्रुप भावना को बढ़ावा देता है और स्काउट गाइड नियम के तीसरे बिंदु की जड़ भी यही है। चौथा पॉइंट है, पेट्रोल सिस्टम अच्छी तरह से काम करती है और नेतृत्व के गुण विकसित होते हैं। पांचवा पॉइंट है, लड़के Campfire में बहुत खुलकर अपनी बात रखते हैं और स्काउट गाइड उन्हें उनके असली रंग में देख सकते हैं। उसके बाद है छठा पॉइंट, संगीत और कला के प्रति रुचि और नाटकीय प्रतिभा का विकास होता है। यानी Campfire में आप अपने संगीत के कला को आप दिखा सकते हैं, अपने जो नाटकीय प्रतिभा होती है उसको आप विकास कर सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं। सातवां पॉइंट है, Campfire लड़कों लड़कियों को अपनी भावनाओं को व्यक्त करने में मदद करता है और उन्हें मौज मस्ती, हंसी और आनंद से भर देता है। आठवां पॉइंट है, स्काउट गाइड प्रशिक्षण के नैतिक और आध्यात्मिक भाग के लिए सबसे अच्छी जगह है। यानी स्काउट गाइड का जो ट्रेनिंग होता है तो उसका जो नैतिक और आध्यात्मिक भाग होता है, ट्रेनिंग का जो हिस्सा होता है, उस Campfire में के दौरान आप उसे प्रस्तुत करके लोगों के बीच दिखाते हैं, तो यह एक काफ़ी महत्वपूर्ण स्थान होता है। नौवां पॉइंट है, यह एक समारोह है और बेहतर प्रभाव के लिए Campfire के दौरान पेट्रोल लीडर और सहायक का इन्वेस्टिचर और अन्य पुरस्कारों और बैजों की प्रस्तुति भी की जा सकती है। तो ये था Campfire का क्या महत्व है स्काउट गाइड प्रशिक्षण के दौरान। अब जानते हैं हम लोग Campfire का जो फिजिकल अरेंजमेंट होते हैं, यानी जो वहाँ की भौतिक व्यवस्था होती है वो किस प्रकार की होनी चाहिए। तो पहला पॉइंट है, Campfire का स्थान सूखा एवं मच्छरों और अन्य कीड़ों से मुक्त होना चाहिए। यानी जहाँ पर हम लोग Campfire कर रहे हैं वह स्थान साफ सुथरा होना चाहिए, वहाँ की ज़मीन सूखी होनी चाहिए और वहाँ पे मच्छर या अन्य कीड़े नहीं होने चाहिए। दूसरा पॉइंट है, प्रचलित हवाओं पर ध्यान दे, किसी को भी धुआं ना पीने दे। यानी जो वहाँ Campfire के स्थान पर जो हवा चलती है तो जो Campfire का धुआं है वो किसी के भी पास नहीं जाने चाहिए, यानी किसी को धुआं ना पीने दे। तीसरा पॉइंट है, आग के बीच में लकड़ी की अच्छी आपूर्ति रहे। जहां हम लोग Campfire की आग जलाते हैं तो उस Campfire की आग के लिए आपके पास लकड़ी की अच्छी आपूर्ति होनी चाहिए। चौथा पॉइंट है, माचिस की तीली की तुलना में मसाल आग जलाने के लिए अधिक प्रभावी है। आग जलाने से पहले घेरे में सूखी घास साफ कर ले। यानी Campfire की आग को जलाने के लिए हम लोग माचिस की तीली का इस्तेमाल ना करके अगर हम लोग मसाल का इस्तेमाल करते हैं तो यह काफ़ी प्रभावी होता है, इसे देखने में लोगों को ज़्यादा आकर्षक लगता है।
पांचवा पॉइंट है, जमीन की ठंड से बचने के लिए बैठने की अच्छी व्यवस्था हो, यानी Campfire में सभी के बैठने के लिए अच्छी व्यवस्था होनी चाहिए। जमीन ज़्यादा ठंडी नहीं होनी चाहिए। लोगों के बैठने के लिए पत्थर रखना का भी विचार गलत नहीं, आप पत्थर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। शारीरिक असुविधा से शो का उत्साह खराब ना होने दे, यानी बैठने की कोई दिक्कत होती है या अन्य कोई समस्या हो जाती है, शारीरिक कोई समस्या हो जाती है, तो इससे जो है आपका Campfire का उत्साह कम हो जाता है, यानी खराब हो जाता है। तो इस चीज़ का विशेष ध्यान रखा जाना चाहिए। उसके बाद एक Campfire का design, design of the campfire. तो Campfire का क्या डिजाइन होना चाहिए उसके बारे में जानते हैं। तो हमेशा एक सर्कल और एकता, भाईचारे, बहनापे का प्रतीक, लीडर और मेहमान भी सर्कल की परिधि पर होंगे। तो यानी Campfire का जो डिजाइन होगा वह एक सर्कल होगा, यानी गोल घेरे के समान होगा। एकता भाईचारे का प्रतीक के साथ ही जो भी लीडर होंगे या जो भी हमारे गेस्ट होंगे वो सभी उस सर्कल में ही उपस्थित होंगे। दूसरा है आग केंद्र में होंगे, यानी Campfire का जो आग होता है वो सर्कल के बीच में होंगे। उनके चारों ओर अतिरिक्त जलाए लकड़ी को अच्छी तरीका से रखा जा सकता है ताकि आग के क्षेत्र को चिन्हित किया जा सके, प्रतिभागी इसमें प्रवेश नहीं करते हैं। यानी आग के चारों ओर जो अतिरिक्त लकड़ी रखे हुए हैं उस लकड़ी को हम लोग इस प्रकार से रख सकते हैं ताकि यह एक चिन्ह बना सके कि इसके आगे किसी भी प्रतिभागी को नहीं जाना है। दूसरा है लेइंग the fire, आग लगाना। तो आग जमीन पर या गड्ढे में रखी जा सकती है। तो जो Campfire की आग है उसे आप गड्ढे में या जमीन पर रख सकते हैं। शंकु आग को प्राथमिकता दी जाती है, यानी Campfire में जो शंकु यानी कोन फायर होता है उसे प्राथमिकता दी जाती है। लोग केबिन फायर और पैगोडा फायर का भी उपयोग किया जाता है। स्टार फायर भी आजमाने लायक है, यह पूर्व व्यवस्था में किया जाता है। यानी इस प्रकार के आग का इस्तेमाल आप Campfire में कर सकते हैं। उसके बाद जानते हैं आग जलाना और उद्घाटन समारोह, lighting the fire and opening ceremony. तो Campfire का किस प्रकार से ओपनिंग सेरेमनी होता है, तो यह अवसर के अनुसार वैक्सवुड विधि द्वारा फ्लिंट और स्टील या बाऊ और ड्रिल दिलचस्प होंगे Campfire के उद्घाटन के लिए। अगर हम लोग बड़ी सभाओं में यानी बड़ी गैदरिंग में करते हैं तो आग के गोले, आग का धुआं अन्य बहुत बड़ी सभाओं को रोमांचक को बढ़ा सकती है। आग जलाने के बाद जैसा कि समारोह की मांग है, scout मास्टर, गाइड कैप्टन या मुख्य अतिथि औपचारिक रूप से Campfire को खोलने की घोषणा करते हैं। यानी Campfire में जब हम लोग Campfire की आग को जलाते हैं, आग जलाने के बाद जो भी हमारे गेस्ट होते हैं या तो हमारे scout मास्टर, गाइड कैप्टन होते हैं, वो Campfire ओपनिंग की घोषणा करते हैं।
उसके बाद the beginning part of it, इसका आरंभिक भाग क्या होना चाहिए, Campfire का आरंभिक भाग क्या होना चाहिए। तो ट्रूप कंपनी का लीडर Campfire प्रभारी होगा। वह ट्रूप कंपनी को Campfire सर्कल में इकट्ठा करता है यानी असेंबल करता है। पेट्रोल अपनी स्थिति संभालते हैं। उसके बाद निम्न पॉइंट पर आपको ध्यान देनी चाहिए। तो पहला है आग जलाई जाती है। उसके बाद ट्रूप कंपनी को ध्यान में लाया जाता है और फिर scout मास्टर गाइड कैप्टन से Campfire खोलने का अनुरोध किया जाता है। अगर कभी कभी वह सहायक scout मास्टर सहायक गाइड कैप्टन से ऐसा करने का अनुरोध करते हैं तो इसमें कोई बुराई नहीं है। इससे ट्रूप कंपनी की स्वस्थ भावना में वृद्धि हो सकती है। स्काउटर गाइड कैप्टन को Campfire चलाने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन वे इसे नियंत्रित करने के लिए जिम्मेदार है। उसके बाद लर्निंग the campfire, campfire सीखना। तो Campfire में आपको किस प्रकार से लोगों की प्रस्तुति लेनी चाहिए, किस प्रकार से आपको अरेंजमेंट करना चाहिए। पेट्रोल आइटम को हमेशा प्राथमिकता दी जानी चाहिए। आमतौर पर एक आइटम के लिए अधिकतम 5 मिनट समय रखें। देखें कि पेट्रोल के सभी सदस्य शामिल हैं। पहला गाना सभी प्रतिभागियों को गाने और अच्छी संगति में दोनों में शामिल करने के लिए प्रेरित करता है। यानी Campfire का जो प्रस्तुति है, कार्यक्रम है, वो अधिकतम 5 मिनट का ही रखना चाहिए, उससे ज़्यादा का नहीं रखना चाहिए। और यह देखना चाहिए आपको कि पेट्रोल के सभी सदस्य इसमें शामिल हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। उसके बाद अगले आइटम और उसके बाद आने वाले आइटम की घोषणा करें। यानी जब आप किसी कार्यक्रम की प्रस्तुति के लिए लोगों को बुलाते हैं तो उसके अगले आइटम क्या है उसके बारे में आप घोषणा कर देंगे। उसके बाद जब भी कोई आइटम खत्म हो जाए तो प्रतिभागियों को जयकारे और तालियां लगाकर प्रोत्साहित करें। जब कोई भी प्रतिभागी अपने कार्यक्रम की प्रस्तुति दे देते हैं, उसके बाद आपका जो प्रभारी होता है, Campfire प्रभारी होता है, वो प्रतिभागियों का प्रोत्साहन करने के लिए जयकारे यानी एल लगा करके और तालियां लगा करके प्रोत्साहित कर सकते हैं। हर आइटम के बाद प्रशंसा की एल अर्थहीन है, यानी प्रत्येक प्रस्तुति पर आपको एल देने की जरूरत नहीं है, उसका कोई अर्थ नहीं निकलता है। मूड के अनुरूप आइटम बदलते रहनी चाहिए। यदि आवश्यक हो तो नए आइटम बनाने और ट्रूप कंपनी को मूड में रखने में संसाधन पूर्ण रहे। संक्षिप्त लोकप्रिय आइटम से शुरू करें जो काफ़ी शोरगुल वाले हो, यानी Campfire की शुरुआत सबसे पहले जो संक्षिप्त यानी जो छोटा हो और जिसमें ज़्यादा शोरगुल हो ऐसे कार्यक्रम को करना चाहिए। इससे लोगों का उत्साह बढ़ता है। Campfire तभी आनंददायक होगा जब उचित क्रम बनाए रखा जाएगा। आइटम के समय बातचीत नहीं करें।
उसके बाद एक Campfire का समापन, क्लोजिंग the campfire. समापन करने का समय थोड़ा लचीला हो सकता है, यानी समापन करने में आप थोड़ा देरी कर सकते हैं, आराम से कर सकते हैं, लेकिन जब सभी को लगे कि आगे बढ़ना है तो Campfire समापन कर दें। घोषणाएं यदि कोई हो तो बहुत संक्षिप्त और त्वरित होना चाहिए, यानी Campfire के दौरान कोई आप घोषणा करना चाहते हैं तो वो ज़्यादा लंबा नहीं होना चाहिए, आपको संक्षिप्त में देना चाहिए। समापन को औपचारिक रूप से शांत और गंभीर माहौल बनाने के लिए भी किया जा सकता है। रात्रि गान या मौन प्रार्थना प्रभावी होंगे, यानी Campfire के समाप्ति के दौरान आप रात्रि गान या कैंप या मौन प्रार्थना के साथ साथ इसकी समापन कर सकते हैं। आग बुझाने के लिए जिम्मेदार पेट्रोल सतर्क होना चाहिए और ट्रूप कंपनी की रवानगी के बाद यह कार्य किया जाना चाहिए। अब हम लोग जानते हैं Campfire में कौन कौन सी कार्यक्रम प्रस्तुत की जा सकती है। कृपया याद रखें, Campfire आइटम हमेशा मज़ेदार या केवल गायन से संबंधित नहीं होना चाहिए। तो निम्नलिखित में से कुछ आजमाए जा सकते हैं या प्रस्तुति हो सकती है। तो सबसे इसमें आप क्रम बाय क्रम आपको देखते जाना है। तो पहला है कहानियाँ, छोटी लेकिन मज़ेदार कहानी। दूसरा शांत खेल या गायन खेल, समूह गायन यानी ग्रुप सॉन्ग। दूसरा है समूह नृत्य, लोक नृत्य, जंगल या आदिवासी नृत्य, भक्ति या देशभक्ति गीत, एक्शन सॉन्ग, भजन, कॉमिक्स, छोटी नाटिकाएं, नकल, डायलॉग, शारीरिक प्रदर्शन, कभी कभार विदेशी गीत, कठपुतली प्रदर्शन, शास्त्रीय संगीत, डम्ब शो, धुन कोई एल्स they सकते हैं आप, मोनो एक्शन, चराडे, राउंड, छाया रेखा चित्र, बौने कृत्य, scout क्राफ्ट कौशल, नकल, प्रश्नोत्तरी, पुस्तक वाचन यानी पुस्तक रीडिंग, आश्चर्यजनक वस्तुएं, वाद्य संगीत वगैरह आप Campfire के दौरान प्रस्तुत कर सकते हैं। उसके बाद कौन से कार्यक्रम से हमें बचना चाहिए, what item to be avoided. तो सबसे पहला अश्लील वस्तुएं, दूसरा है धार्मिक रूप से आपत्तिजनक कार्यक्रम, तीसरा है भूत प्रेत आदि जैसी डरावने दृश्य, मतलबी बातें और विनाशकारी आलोचनाएं, सबों और भयानक चीखों जैसी आवाजें, किसी भी वर्ग या पंथ को नीचा दिखाने वाली कोई भी चीज, सरकार या देश के कानून के खिलाफ कोई भी चीज, scouting से अलग और उद्देश्यहीन कोई भी चीज, इस तरह के कार्यक्रम को Campfire के दौरान प्रस्तुत नहीं करना चाहिए। तो यह था Campfire से जुड़ी कुछ महत्वपूर्ण जानकारी। प्रत्येक स्काउट गाइड रोवर रेंजर्स को यह जानकारी होनी चाहिए।
क्योंकि जो स्काउट गाइड प्रशिक्षण का जो Campfire एक महत्वपूर्ण भाग होता है, तो Campfire का किस प्रकार से हम अच्छे तरीके से आनंद ले सकते हैं और किस प्रकार Campfire के अरेंजमेंट कर सकते हैं, इन सभी की जानकारी हम लोग इस वीडियो में प्राप्त किए थे। तो हमें उम्मीद है आपको जानकारी काफ़ी पसंद आई है। ऐसे ही अन्य जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहे और इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में कुछ और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।